भारत में sex ratio यानी लिंग अनुपात आज एक बहुत बड़ी समस्या बन चुका है। कोख में ही जांच करके मादा भ्रूण को मार डालने की वजह से यह नौबत आई है और यह चुनौती सिर्फ सरकार के लिए ही नहीं परंतु पूरे समाज के लिए गंभीर है। इसी समस्या का परिणाम है कि आज भारत के कई गांवों में लड़कों की शादी नहीं हो रही, वह कुंवारे बैठे हैं और शादी के लिए लड़कियों को तलाश करके थक चुके हैं। ये युवा मजबूर होकर दूर दराज के राज्यों से और अपहरणकर्ताओं तक से दुल्हन खरीदने को मजबूर हैं। शायद इन्हें एहसास भी नहीं है कि ऐसा करना एक संगीन अपराध है। आंकड़ों के अनुसार छह वर्ष से कम उम्र के बच्चों में पिछले कुछ वर्षों के दौरान प्रति एक हजार लड़कों पर सिर्फ 918 लड़कियां ही बची हैं। दमन और दीव हरियाणा, चंडीगढ़ और दिल्ली में और भी ज्यादा खराब हालत है। जहां दमन दीव में प्रति एक हजार लडको पर सिर्फ 618 लडकियां ही बची है, वहीं हरियाणा में ये आंकड़ा एक हजार लडको पर 834 लड़कियों का है। हरियाणा के कुछ छोटे छोटे गांव में और भी बुरी हालत है। हर गांव में 200 से 250 ऐसे जवान लड़के मौजूद हैं जो शादी करना चाहते हैं, लेकिन शादी के लिए लड़की नहीं मिल रही है। लेकिन इसके बावजूद भी पूरे देश में कन्या भ्रूण हत्या रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। एक सर्वे के मुताबिक सन 2050 आते आते तीन करोड़ भारतीय पुरुषों की शादियां नहीं हो पाएंगी। हालांकि भारत में जन्म से पहले लिंग जांच पर उन्नीस सौ चौरानवे में ही प्रतिबंध लगा दिया था और डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ को भी सोनोग्राफी करने पर मनाही है, लेकिन आज भी कई जगहों पर छुपकर ऐसा किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक भारत में प्रत्येक दिन औसतन 2000 कन्या भ्रूण का गर्भपात होता है। भारतीय समाज में कन्या भ्रूण हत्या के लिए कई सामाजिक रूढ़ियां जिम्मेदार हैं। कुछ भ्रांतियां ग्रामीण क्षेत्रों में हैं तो कुछ शहरी क्षेत्रों में, लेकिन आखिर में इनका खामियाजा हमारी बेटियों को ही भुगतना होता है। ज्यादातर लोगों का मानना है कि लड़कों से ही वंश चलता है। ऐसी सोच रखने वालों से मेरा एक ही सवाल है कि भाई तुम कौन से आदम और ईव की आखिरी संतान हो कि तुम्हारे मरने के बाद सारी मानव जाति ही खत्म हो जाएगी। अगर तुम्हारा वंश नहीं चलेगा तो ये और भी अच्छी बात है, तुम वैसे भी धरती पर बोझ हो जो अपनी ही बेटी को कोख में मरवा डालते हो। समझ में नहीं आता कि इन अकल के अंधों को कैसे समझाया जाए कि जिस लड़की को तुम कोख में मरवा रहे हो वो भी तुम्हारा ही खून है, उससे भी तुम्हारा ही वंश आगे बढ़ेगा, डायनासोरों का नहीं। कुछ खास किस्म के बुद्धिजीवी लोग नाक में उंगली घुसेड़ कर बोलते हैं कि भाई मौत के बाद तो मोक्ष लड़के ही दिला सकते हैं। अरे अकल के पीछे लाठी लेकर घूमने वाले गवारों, भगवान ने तुम्हें एक फूल सी बेटी दी थी जिसकी तुमने हत्या कर दी है और अब भी तुम्हें मोक्ष की उम्मीद है तो भाई निश्चित ही तुम शैतान की पूजा करते होगे, भगवान की नहीं। अगर अपने ही खून के कतरे से बनी एक नन्ही सी कली की बलि चढ़ाकर तुम्हें मोक्ष मिल भी गया तो भाई ऐसे मोक्ष से तो नरक अच्छा है।
कुछ लोगों का यह भी मानना है कि वृद्धावस्था में बेटे ही अपने माता पिता की बेहतर देखभाल करते हैं, जबकि लड़कियां तो पराया धन होती है और अपने घर चली जाती है। तो इसका जवाब तो उन्हें उनके बेटे की शादी के बाद ही मिलता है। जब बेटा और बहू दोनों मिलकर उन्हें वृद्धाश्रम में भेज देते हैं तो वहां बैठकर इत्मीनान से वो बेटे से मिली सेवा का आनंद उठाते रहते हैं। हालांकि कन्या भ्रूण हत्या के पीछे कुछ बेहद गंभीर समस्या भी है, जैसे कि दहेज प्रथा और लड़कियों के खिलाफ बढ़ते बलात्कार जैसे अपराध। लेकिन दोस्तों, इसके लिए खुद को बदलो, खुद दहेज लेना बंद करो, लड़कियों की इज्जत करो। याद रखना, हर लड़की किसी न किसी की बेटी है, उसके माँ बाप भी उसके लिए इतना ही फिक्रमंद हैं जितना कि आप अपने परिवार के लिए। अगर खुद को बदलोगे तो सारा समाज बदल जाएगा। बलात्कार, छेड़छाड़ जैसी घटनाओं के लिए हम खुद ही जिम्मेदार हैं। अपने अपराधों की सजा इन मासूम बच्चियों को ना दो और कन्या भ्रूण हत्या बंद कर दो, नहीं तो एक दिन तुम्हारा वंश चलाने वाले इन लड़कों की शादी के लिए दुल्हन मिलेगी ही नहीं तो क्या खाक वंश आगे बढ़ेगा? इस बात को समझो कि वंश चलाने के लिए लड़की की भी जरूरत होती है। अकेला लड़का बच्चे पैदा नहीं कर सकता। हम इंसान हैं, अमीबा नहीं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना ताकि ये बाकी लोगों तक भी पहुंच पाए और शायद किसी सोए हुए इंसान की आत्मा जग जाए। धन्यवाद।